<clears throat> देखिए, तो हमने magnetic material को मैग्नेटिक फील्ड में रख करके उसके बिहेवियर के आधार पे उसकी प्रॉपर्टी डिसाइड की। पहला क्या था, डाईमैग्नेटिक। इसमें क्या था कि जब हम उसको magnetic material में रखते हैं तो वो उसमें जो मैग्नेटिज्म होता है वो अपोजिट डायरेक्शन में फीबली मैग्नेटाइज हो जाता है, और अपने प्योर फॉर्म में जब होता है वो तो उसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होता है, जीरो होता है, नेट जीरो होता है, नो मैग्नेटिक मोमेंट। अब Paramagnetic सब्सटेंस क्या होते हैं, जरा दूसरे टाइप के सब्सटेंस होते हैं Paramagnetic substance, Paramagnetic substances, substances. देखिए ध्यान से, पहली बात ये, ये वो सब्सटेंस होते हैं जिनमें मैग्नेटिक, इनका खुद का जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो जीरो नहीं होता है। क्यों भाई? देखिए, जीरो डाईमैग्नेटिक के केस में जीरो क्यों हुआ था? किसी भी सबसेल में, नहीं आउटर मोस्ट ऑर्बिट ना बोलिए, हाँ, किसी भी सबसेल, सेल का भी सबसेल होता है ना, किसी भी सबसेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। जैसे पी में एक सबसेल होती है, इसमें एस में, पी में तीन होती हैं, डी में पाँच होती हैं, एफ में सात होती हैं। तो इनके अपोजिट ओरिएंटेशन की वजह से इनका नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होता है। लेकिन अगर ये मान लिया एक सिंगल है और सब भरे हैं, और जो एस पी डी एफ सब भरे हैं, इसमें ऐसे हैं वो ठीक है, लेकिन ये सिंगल है तो ये इसके साथ अपने आप को न्यूट्रलाइज नहीं करेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से अपना एक मैग्नेटिक मोमेंट होगा, तो यानी इसके पास अपना मैग्नेटिक मोमेंट होता है। तो लिखिए these, uh, substances या the paramagnetic substances, paramagnetic substances are those substances, paramagnetic substances are those which develop, पहले डेफिनेशन लिखेंगे ना, which develop a feeble magnetic field, which develop a feeble magnetic field. अरे लिखो भाई, लिखवा चुके तो क्या हो गया। Which develop a feeble magnetic field when placed, when placed in external magnetic field. अब देखिए <clears throat> इन मटेरियल के पास अपना मैग्नेटिक मोमेंट होता है, किस वजह से होता है? Due to the unpaired electrons. तो लिखिए these materials have their own magnetic moment due to the unpaired electrons. These materials have their own magnetic moment due to, due to the presence of unpaired electron, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। लेकिन जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके ओरिएंटेशन क्या होते हैं, जरा समझिएगा। मान लिया हमने ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस एक ग्राम लिया, तो आप जानते हैं एक मोल लिया। अब एक मोल में कितने एटम्स? Ten power twenty three. एक मोल में कितने एटम होते हैं? टेन पावर ट्वेंटी फोर भी हो तो हमसे कहा मतलब, हमको केमिस्ट्री थोड़ी आती है। टेन पावर ट्वेंटी थ्री। अब ten to power twenty three atoms, और हर एटम में जो आउटर मोस्ट सबसेल है उसके एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड, उसका खुद का मैग्नेटिक मोमेंट होगा। लेकिन उसका मैग्नेटिक मोमेंट कैसा होगा? हर डायरेक्शन में होगा ना, नहीं समझे? मतलब वो हर डायरेक्शन में हो जाएँगे, कोई इधर जा रहा है, ऐसे बनाना हम बता रहे हैं, आप केवल ऐसे बना सकते हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। वैसे ये जानते हो गोला क्यों दिखाया गया है? ये इलेक्ट्रॉन रोटेट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन के रोटेशन की वजह से करंट फ्लो हो रही है, उसकी वजह से एक छोटा सा मैग्नेटिक फील्ड हो रहा है। तो चूँकि यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो कैसा होता है? मल्टी डायरेक्शनल होता है, हर डायरेक्शन में होता है, इसलिए नेट मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है? सो लिखिए, as the orientation of electron in the, या as the electrons move in the random motion, as the electrons move in the, electron moves randomly, ऐसा लिखिए, as the electrons move randomly, so net, so net magnetization is zero, या नेट मैग्नेटाइजेशन इज जीरो, इसका नेट मैग्नेटाइजेशन जीरो होता है, ठीक है। अब इसको अगर हम रख देते हैं किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, तो ये सब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में चलना शुरू कर देते हैं। तो इनकी प्रॉपर्टीज लिखिए, पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, हेडिंग डालिए properties of paramagnetic substances, properties of paramagnetic substances. बहुत सारी नहीं लिखवाएँगे, कुछ कुछ मेन चीज़ें हैं वो समझ लीजिएगा। प्रॉपर्टीज ऑफ पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस लिखिए, when these substances placed in a external magnetic field, when these substances placed in a, in an external magnetic field, in an external magnetic field, they feebly magnetize in the direction of magnetic field. वो तो नंबर वाइज लिखना पड़ेगा ना। They feebly magnetize in the direction of magnetic field. दूसरी प्रॉपर्टी समझिएगा, जब इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखना, रखा जाता है तो कैसे ये अट्रैक्ट होते हैं, देखिए ध्यान से। जैसे मान लिया आपने किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड ये लिया, ठीक है। अब आप कहेंगे तो आप तो बता रहे थे कि इसको सोलेनाइड में रखेंगे, अब सोलेनाइड में रखेंगे डायग्राम नहीं बना पाएँगे ना। ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है। ये हमने एक पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस इसमें रखा, ये पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस है। चूँकि डायग्राम बनाना है इसलिए थोड़ा सा इसको दूर बनाइए, नॉर्थ साउथ जगह होनी चाहिए थोड़ी सी।
तो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मैग्नेटाइज होता है, यानी इस-, इसका इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड से थोड़ा सा प्रेम मोहब्बत ज़्यादा होता है। तो यहाँ कौन सा पोल क्रिएट करेगा वो, इस इधर नॉर्थ करेगा तो ये, तो ये यहाँ पर साउथ क्रिएट करेगा, यहाँ पर नॉर्थ। जो ये मैग्नेटिक लाइंस है 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6। अब एग्जैक्ट नहीं बनेगा, हम बना तो ऐसा रहे, रहे, रहे जैसा लगता बड़ा अच्छा बना लेंगे, लेकिन अब जैसा बने। तो एक ये लाइन तो सीधे चली गई, अंदर से जा रही है, ये लाइनों को ये अपनी तरफ खींच लेता है, ये अंदर से होती हुई ऐसे निकलती है। हाँ ठीक है, ये ऐसे लाइंस को खींच लेता है, ऐसे जैसे होता नहीं कि आप क्लास में अच्छे स्टूडेंट हैं, ऐसा साबित करने के लिए क्या करेंगे, टीचर निकलेगा, आइए सर प्लीज़ सर पढ़ा दीजिए, अगर क्लास में बड़ा अच्छा पढ़ाते हैं, प्लीज़ सर आइए सर। पता चला दूसरे वाले तुमको बाद में ठोक देंगे, <laughs> नालायक कहीं कि उनको बुला लाए, क्या नहीं हमने ऐसे ही चमचागिरी में बुला लाए। तो ये क्या करता है, मैग्नेटिक लाइंस को अपने आप अपने अंदर से एंट्री कराता है, ठीक है। तो ये हो गया दूसरी property. When this material is placed in the magnetic field, then, then तो लाइंस ऑफ फोर्सेस जो होती है वो कहाँ जाती है, इसके अंदर कंसंट्रेट हो जाती है, इसके अंदर से जाना शुरू कर देती हैं। Then the lines of forces, the lines of forces pass through the, pass through this substance, pass through this substance. थोड़ा सा बहुत ऐसे टेढ़ा मत बनाइएगा, थोड़ा सा सीधा ऐसे बनाइएगा, ठीक है। तो ये दूसरी इसकी प्रॉपर्टी होती है। जब इसको नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो चूंकि इनका अट्रैक्शन होता है मैग्नेटिक फील्ड से, ठीक है, तो ये किधर से किधर जाएंगे, weaker to stronger field, higher नहीं कहेंगे, वीकर टू स्ट्रॉन्गर फील्ड की तरफ शिफ्ट करते हैं। तो नेक्स्ट लिखिए, when these substances या when these materials placed, when these materials placed, placed in a non-uniform magnetic field, in a non-uniform magnetic field, then they move from weaker to the stronger part of the field. Then moves from the weaker to the stronger part of the field. Weaker से stronger part में जाते हैं। ज़रा समझिएगा, जैसे मान लिया हम ये मैग्नेट रखें, एक ये मैग्नेट हमने रखा, ठीक है, ये मान लिया हमने नॉर्थ पोल है और दूसरा मैग्नेट हमने नज़दीक रख रहे हैं ये, ठीक है, दूर रखोगे तो यहाँ वीक हो जाएगा ना फील्ड। ये मान लिया ये रखा, ये साउथ पोल है, तो ये, और यहाँ पर आपने कोई ऐसे एक, एक बर्तन रख दिया उठा करके, ठीक है, और इसके अंदर कोई ऐसा सब्सटेंस रख दिया, मान लिया वो आप लिक्विड फॉर्म में रख दिया, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रांग होगा, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, यहाँ पर फील्ड कैसा है, स्ट्रांग है, और यहाँ पर कैसा है, बीच में वीक होता है। आप जानते हैं इसके कॉर्नर स्ट्रांग होता है, यहाँ वीक होता है, और जब दो मैग्नेट रखेंगे तो सेंटर पे स्ट्रांग ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये,
तो बहुत ज़्यादा रिपेल करेगा ना।
तो यहाँ पर चलिए ठीक है, तो यहाँ पर ये इकट्ठा हो जाता है, स्ट्रांग, स्ट्रांगर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ ये शिफ्ट करता है, ठीक है। अच्छा, जब इसको मैग्नेटिक फील्ड में हमने रखा तो ये मैग्नेटाइज हो गया ना, लेकिन फीबली हुआ, हल्का हुआ, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इसका जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो पॉजिटिव होती है, लेकिन बहुत स्मॉल होती है। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, इट्स ससेप्टिबिलिटी, इट्स ससेप्टिबिलिटी या इट है, या its susceptibility is positive but very small, its susceptibility is positive but very small. अब ये अलग-अलग पार्ट के लिए अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे फॉर एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम के लिए लिखी गई है ससेप्टिबिलिटी, तो ये वैल्यू है आपकी one point eight into ten power six, one point eight into ten power six. तो इसकी ससेप्टिबिलिटी पॉजिटिव होती है लेकिन बहुत स्मॉल होती है, हैं?
टेन की पावर सिक्स तो माइनस
माइनस सिक्स। अरे मैं ऐसे ही लिख रहा था, आप लोग ध्यान दे रहे हो नहीं दे रहे हो, माइनस सिक्स, ठीक है। अच्छा, अब जरा ससेप्टिबिलिटी को किससे इंडिकेट करते हैं, काई एम से करते हैं। तो अगर अब ये ससेप्टिबिलिटी है तो उसकी रिलेटिव परमिबिलिटी क्या होगी, वन से ज़्यादा होगी, सिंपल सी बात है, वन प्लस समथिंग। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, the relative permeability, relative permeability mu R is equal to क्या हमने बताया था, वन प्लस काई एम, ये ब्रैकेट में लिख दीजिएगा, इससे क्लियर हो जाएगा ना वन से बड़ी आप क्यों लिख रहे हैं। Relative permeability is slightly greater than one, one से थोड़ी सी बड़ी होती है क्योंकि बहुत छोटी वैल्यू है ना ये, तो वन में प्लस की जा रही है, स्लाइटली ग्रेटर देन वन। अब यहाँ पर एक वर्ड आता है टेम्परेचर, कि टेम्परेचर पर ये कैसे डिपेंड करता है, ठीक है। तो वो अगर हम नियम हटा दें, सिंपली समझें कि भाई किसी भी सब्सटेंस में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट क्यों हुआ, एटम्स के अलाइनमेंट की वजह से। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो एटम्स का अलाइनमेंट कैसा हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, तो वो मैग्नेटाइज हो जाएगा नहीं हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा ना, उसका मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो जाएगा। तो इसका जो ससेप्टिबिलिटी होती है वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, The magnetic susceptibility, the magnetic susceptibility, next कौन सा नंबर है, जो भी नंबर हो, the magnetic susceptibility of a paramagnetic material, of the paramagnetic material is inversely proportional to the absolute temperature, inversely proportional to the absolute temperature. यानी काई एम, ये काई एम प्रपोर्शनेट वन अपान टी होता है। तो सिंपल सी बात है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ससेप्टिबिलिटी कम हो जाएगी, मतलब उसके मैग्नेटिक होने का जो टेंडेंसी हो तो उसकी चांसेस कम हो जाएँगे। और जब हम काई एम इज इक्वल टू करते हैं तो एक कांस्टेंट आता है C, C is a constant, C जो हमने यूज़ किया है वो क्या है, कांस्टेंट है, और इसको क्यूरीज कांस्टेंट कहते हैं, क्यूरीज कांस्टेंट। ये क्यूरी है, क्यूरी नहीं है, क्यूरी <laughs> मतलब वो Hindi वाला नहीं है, क्यूरी इंग्लिश वाला है, मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी है, ये मैडम क्यूरी है।
मैडम की
पियरे क्यूरी तो केवल वर्नियर कैलिपर लिए टलत रहे, मैडम वो पियरे क्यूरी ने वर्नियर कैलिपर बनाया था। ये देखो नाप लो नाप लो नाप लो, बस नापते रहे। मैडम क्यूरी अपना बहुत सारा काम किए, आपको मालूम हुआ रेडियम की खोज की थी उन्होंने। तो यानी कि ससेप्टिबिलिटी इसकी ज़्यादा होती है। अगर हम एब्सोल्यूट टेम्परेचर और ससेप्टिबिलिटी के बीच में ग्राफ खींचें, एब्सोल्यूट टेम्परेचर और ससेप्टिबिलिटी के बीच में ग्राफ खींचे तो ऐसा ग्राफ मिलेगा। आप जानते हैं इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का एक ग्राफ होता है, टेम्परेचर कम ज़्यादा ससेप्टेबल, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ससेप्टिबिलिटी कम हो जाएगी। और कम का मतलब आप प्रैक्टिकली समझ रहे हैं ना कि ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो क्या होता है, जो अलाइनमेंट होता है एटम्स का वो ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, जैसे ही इसको मैग्नेटिक फील्ड से हटाया, इनकी जितनी भी मैग्नेटिक वो, वो चमचागिरी थी सब समाप्त। जैसे ही टीचर बाहर निकला, ओ, चिल्लाना शुरू कर दो, उनके सामने तक तो चमचागिरी कर रहे हैं, अरे साहब साहब। तो जैसे इनको मैग्नेटिक फील्ड से हटा दिया जाता है, इनका मैग्नेटिक फील्ड लगभग लगभग ये समाप्त हो जाता है। मतलब खुद का जो रहता है वो लग-, रहता है, लेकिन नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है इसके अंदर, नेट मैग्नेटिक मोमेंट इसका कितना बताया गया, जीरो। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, as soon as, as soon as the magnetizing field is removed, as soon as the magnetizing field is removed, These substances loses the magnetism, these substances loses the magnetism. तो ये आपके पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस की प्रॉपर्टीज हो गई, ठीक है। अब बहुत जो सबसे स्ट्रांग इंटेलिजेंट स्टूडेंट, बहुत ही होनहार, गुणवान हैं, और कुछ कोई और एडजेक्टिव, वो सब मिला करके वो है फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो नेक्स्ट लिखिए फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस। फेरो ऐसी लोहे से आया है हमको लगता, ferromagnetic substances, ferromagnetic substances. देखिए फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस और पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस की थोड़ा डिजाइन में अंतर होता है बस, ठीक है। देखिए फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस का भी जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो नहीं होता है, सॉरी मतलब नेट मैग्नेटिक मोमेंट उसके अंदर होता है, हर एटम का अपना मैग्नेटिक मोमेंट होता है, क्योंकि इसके भी इलेक्ट्रॉन्स पेयर्स में नहीं होते। भाई डाईमैग्नेटिक में क्या बताया गया था, जो पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन था वो गड़बड़ कर रहा था ना, वो दोनों एक दूसरे की टांग खींच रहे थे। यहाँ एक इलेक्ट्रॉन अकेला है, वो अपना अपने हिसाब से चल रहा है, अपना मैग्नेटिक मोमेंट क्रिएट कर रहा है। इसमें क्या होता है, ये बताया गया कि इसमें डोमेन थ्योरी बताई गई कि इस प्रकार के सब्सटेंस में कुछ डोमेन होते हैं। <clears throat> अब वैसे तो हजारों होते हैं, ठीक है, एक, एक ग्राम या एक मिलीमीटर क्यूब में भी बहुत सारे डोमेन बताए गए, लेकिन हम थोड़े बना रहे हैं। तो ये हमारा एक सब्सटेंस है, कुछ ज़्यादा ही बड़ा सब्सटेंस बन गया है, इसको मैग्नेटाइज करने के लिए बहुत ज़्यादा करंट फ्लो करनी पड़ेगी। तो मैंने ये बनाया, तो इसमें होता क्या है कि इसमें मान लीजिए ये डोमेन्स हैं, ये डोमेन हमने चार बना दिए, ठीक है। तो इसमें एक डोमेन के जो एटम्स होंगे उनका अलाइनमेंट सेम डायरेक्शन में होगा। मतलब मान लीजिए ये अलाइनमेंट इधर की ओर है, इसका अलाइनमेंट मान लीजिए इधर की ओर है, सभी एटम्स का अलाइनमेंट एक डायरेक्शन में होगा। इसका अलाइनमेंट मान लीजिए इधर की ओर है, सब एक तरफ होंगे, इसका अलाइनमेंट इधर की तरफ है, ये सब एक जैसे हैं। अब डायमैग्नेटिक, Paramagnetic और फेरो में थोड़ा अंतर है। फि-, जो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस थे उनका अलाइनमेंट कहीं नहीं था, वो रैंडमली मूव कर रहे थे इधर उधर, नेट मैग्नेटिक फील्ड या नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो था। जब हमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड रखा था तो उसके पूरे के पूरे एटम एक डायरेक्शन में चलना शुरू कर दिए, बेमन से ही सही, लेकिन दिखाने के लिए कि हम तुम्हारे साथ हैं, आप पढ़ाओ सवाल, हम लगाएँगे सवाल, जरूर लगाएँगे, एक तो लगा ही लेंगे, एग्जाम्पल उतार लेंगे, भाई कुछ तो करना पड़ेगा ना। इसमें क्या, जब हम, जब हम एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में इसको रखते हैं, मान लिया जैसे हमारा मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा डोमेन क्या करते हैं, उस डायरेक्शन में जाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो हमने मान लिया भाई ऐसे रखा, तो पता चला कि इतना पार्ट, इतना पार्ट, ज़्यादा पार्ट हो गया ना, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन हो गया।
ये मान लिया अलग अलग है, थोड़ा थोड़ा पार्ट अलग हो गया, ये अलग है, ये, ये हो गया। हमने और स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड कर दिया, ठीक है, और कर दिया तो जितने चैम्बर्स हैं, जितने डोमेन, इनको डोमेन कहते हैं, चैम्बर नहीं कहते, इनको डोमेन कहते हैं। हर डोमेन के एटम्स मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन हो गए, ठीक है, समझ में आई बात। अब आप कहेंगे यही कंसेप्ट तो पैरामैग्नेटिक में था, तो इसमें अंतर क्या है? इसमें अंतर होगा जब ये डीमैग्नेटाइज होगा, मतलब आपने इसको पीट दिया, गर्म कर दिया, तो इसका एक डोमेन डिस्टर्ब होगा, मतलब एक डोमेन डिस्टर्ब हो गया, तभी थोड़ा बहुत मैग्नेटिक फील्ड बना रहेगा। एकदम से सभी अलाइनमेंट चेंज नहीं होंगे। हो सकता है बहुत ज़्यादा टेम्परेचर कर दोगे तो खत्म ही हो जाएगा, वो अलग की बात है, लेकिन इतनी जल्दी ये डीमैग्नेटाइज नहीं होते हैं। समझ में आई बात? बस यही प्रॉपर्टी होती है पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक में अंतर है। तो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस लिखिएगा, ferromagnetic substances are those, ferromagnetic substances are those <coughs> are those which develop strong <clears throat> magnetic field, which develop strong magnetization in the direction of external magnetic field, which develop strong magnetization in the direction of magnetic field. ठीक है, अब इसकी प्रॉपर्टीज लिखिएगा। <clears throat> Properties of ferromagnetic substance, ferromagnetic substance, इसकी सभी प्रॉपर्टीज लगभग लगभग पैरामैग्नेटिक भी ही होती हैं। नहीं समझे, पैरामैग्नेटिक में बस इतना होता है कि जब उसका मैग्नेटिक फील्ड डिस्टर्ब किया जाता है तो वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। टीचर जैसे क्लास से निकला वो, वो हुड़दंग शुरू कर देते हैं, चमचागिरी खत्म। और फेरो वाले टीचर के निकलने के बाद भी वो सवाल लगा लेते हैं बैठ करके जो वो पढ़ा गया है, बस ये अंतर होता है। उसका मैग्नेटिक फील्ड जल्दी समाप्त नहीं होता है। तो नंबर वन लिखिए, नंबर वन तो वही हो गया कि when it place in the external magnetic field then strong magnetic field will develop in it. Number two लिखिए, when a ferromagnetic substance is placed in a magnetic field, in a magnetic field, then the lines of forces, the lines of forces concentrate greatly into the material. बहुत भयंकर रूप से अपने अंदर वो लाइंस को कर लेता है। डायग्राम वही बनाएंगे पैरा वाला, ठीक है, थोड़ा दो चार लाइनें और बढ़ा देंगे उसमें, बस इतना कर देंगे। Concentrated greatly into the material. तो इसका मतलब इसके अंदर जो मैग्नेटिक इंडक्शन होता है वो जो अवेलेबल इंडक्शन बी नॉट होता है उससे ज़्यादा होता है। नंबर नेक्स्ट लिखिएगा, जब इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो ये, ये भी वीकर से स्ट्रॉन्गर की तरफ डेवलप जाते हैं। तो नेक्स्ट लिखिए, when ferromagnetic substances, when ferromagnetic substances are placed, when ferromagnetic substances are placed, are placed in a non-uniform magnetic field, in a non-uniform magnetic field, then it moves from weaker to stronger part of the field. ठीक है, इसकी जो, अ, ससेप्टिबिलिटी होती है बहुत ही ज़्यादा होती है। तो लिखिए, its susceptibility, its susceptibility is very large, positive and very large, positive and very large. For iron it is chi m is greater than 1000, इसकी 1000 से भी ज़्यादा होती है। <clears throat> अब सिंपल सी बात है, आप चूंकि 1 में इसको प्लस करोगे, जब 1 में इसको प्लस करोगे, ये 1000 से बड़ी वैल्यू है ना, तो 1000 से बड़ी वैल्यू को 1 में प्लस करोगे तो आपको वैल्यू वो भी 1000 से, तो इसकी रिलेटिव परमेबिलिटी भी ज़्यादा होती है। तो नेक्स्ट लिखिए, the relative permeability, the relative permeability, sorry क्या बोल रहा हूँ, रिलेटिव परमेबिलिटी, हाँ permeability is greater than 1000, is greater than 1000, यानी mu R is also greater than 1000। मतलब परमेबिलिटी क्या करती है, उसको परमिट करती है मैग्नेटिक फील्ड को, अपने अंदर से एंट्री कराती है वो। अब टेम्परेचर इसका जब हम बढ़ाते हैं तो इसकी ससेप्टिबिलिटी क्या होती है, घटती है, लेकिन वो जो घटना होता है वो बड़े कॉम्प्लेक्स मेथड से घटती है, एकदम से वो जीरो नहीं होती है। ठीक है, जैसे हमने प्रैक्टिकली बताया कि बहुत सारे चैम्बर्स हैं ना भाई, जैसे मान लें कहीं पर किसी मंदिर में दर्शन करने के लिए सब एक लाइन में जा रहे हो, जय राम जी की ऐसे जा रहे हैं, और एकदम से डिस्टर्ब कर दीजिए तो एकदम से भगदड़ मच जाएगी ना। आप उसको चैम्बर्स में बांट दीजिए, तो जब डिस्टर्बेंस होगा तो कोई एक चैम्बर डिस्टर्ब होगा, सभी जितने भी डोमेन्स हैं वो डिस्टर्ब नहीं होंगे। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर इसकी जो मैग्नेटाइजेशन है वो एकदम से जीरो नहीं होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट लिखिए, susceptibility decreases, susceptibility decreases with temperature, with temperature, with temperature and given by, ये फॉर्मूला होता है chi M proportionate one upon T minus T C. अभी हम बता रहे हैं इसके बारे में क्या बात है। Here T is greater than T C, where T C is critical temperature और Curie temperature, where T is critical temperature और क्यूरी टेम्परेचर। ये क्यूरी टेम्परेचर लिखिए, अच्छा क्रिटिकल और क्यूरी टेम्परेचर, पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं, लफड़ा क्या है ये। देखिए मैडम क्यूरी ने ये बताया, सुनिए ध्यान से, कोई सब्सटेंस डाई मैग्नेटिक है, ठीक है, अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो डाई मैग्नेटिक से एकदम से वो डीमैग्नेटाइज नहीं हो जाएगा, वो डाई मैग्नेटिक से किसमें हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक में चेंज होगा, ठीक है। अगर उसको क्रिटिकल टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो पैरामैग्नेटिक में चेंज होगा, यानी उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड अभी भी है, ठीक है। और अगर जब ठंडा करोगे उसको, कोल्ड करोगे, तो फिर वो डाई, वो फेरोमैग्नेटिक, डाई क्या बोल रहे हैं, फेरोमैग्नेटिक। जब किसी फेरोमैग्नेटिक को गर्म करोगे, अच्छा डाई बोले तो कहें ठीक है, फेरोमैग्नेटिक को जब आप गर्म करेंगे तो वो पैरामैग्नेटिक में चेंज होगा, मैग्नेटिक फील्ड उसका खत्म होगा पैरामैग्नेटिक में, मतलब मैग्नेटिक फील्ड इसका वीक होगा, लेकिन कितना जाएगा पैरा में। अब उससे ज़्यादा गर्म कर दोगे तो अलग की बात है, और जब ठंडा करोगे तो फिर ये फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस बन जाता है, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, ये बोर्ड एग्जाम से, अच्छा थोड़ा ले और लिखिएगा, अब फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस रिटेन्स मैग्नेटिज्म, यानी जब इसको मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकाल लिया जाता है तब भी इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड रहता है। आपने कभी देखा होगा डब्बी में जो पेपर पिन रखी जाती है, ठीक है, ऑफिस वगैरह में, तो उस डब्बी के ऊपर एक ऐसी डंडी लगी होती है मैग्नेट की, उसमें, उसमें जो है आयरन पिन चिपकी होती है, उसमें से एक निकाल लीजिए। तो अगर एक पिन निकालिए, अब पिन बाहर निकाल लिया आपने, यानी वो जो डंडी है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड है उससे आपने बाहर कर दिया, तो नियमतः उस, अ, पिन के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए, नियमतः नहीं होना चाहिए ना, लेकिन उसके अंदर रहता है। क्यों? उसकी अगर दूसरी आप इस, अ, वो चिपकाइएगा तो चिपकती हुई चली जाएंगी, क्योंकि वो आयरन की होती है ना, वो फेरोमैग्नेटिक होती है। तो लिखिएगा the a ferromagnetic substance retains magnetism even after the magnetic field is removed. A ferromagnetic substance retains magnetism even after the magnetizing field is removed. मिल गया सब उसमें, यानी मैग्नेटिक फील्ड के हटा लेने पर भी उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड बना रहता है, खत्म नहीं होता है।
केवल आयरन ही आता है।
और भी आता है फेरोमैग्नेट में आयरन आता है, कोबाल्ट आता है, निकल आता है, बहुत आते हैं, ठीक है। कुछ एला-, एलॉयज आते हैं, ठीक है, हैं, हाँ सबसे ठीक आयरन होता है, ठीक है।
बढ़िया आयरन ही होता है। सबसे बढ़िया आयरन।
अब।